आज हम चैप्टर करेंगे रिप्रोड़क्शन का हाउडू ओर्गेनिजम्स रिप्रोड्यूस एसेक्सोल रिप्रोड़क्शन के टॉपिक रहेगा आज हमारा उके के तो हो डू ओर्गेनिजम्स रिप्रोड्यूस में हम पढ़ेंगे रिप्रोड़क्शन एंड डिफरेंट मैंथ। जब कोई आर्गिनिजम अपनी ही तरह के इंडुईजवल्स को प्रोड्यूस करता है तब हम कहते हैं उस ऊरीज़िजवल्स ने और्किनिसम जो होते हैं, सबका एक बेसिक बादर डिजाइन है, और बेसिक बादर डिजाइन उनके ब्लूपरिंट जो की उनका DNA में स्टोड है, उसके वजह से होते हैं, जेनेटिक मेटीरियल जो की DNA है, डियॉक्सी राइवोस नुकली के सेड़, DNA ठीक है, DNA जो है वो राइवोस नूकली केसिड एक आपके पास जैनेटिक मिटीरियल है, जहां पर कोड होता है ब्लूप्रिंट किसी भी और्गेनिजम के बेसिक डीजाइन, बॉडल डीजाइन का, DNA में information stored है, in the form of sequence of proteins, to be made by the cell, और कोई भी disturbance, change, जो है ब्लूप्रिंट में, it leads to change in protein manufacturing, जिसके वज़े से body design change हो जाता है, जब भी reproduction होती है, तो DNA की copying होती है, cell division के दौरान DNA copies बनती है, और जब भी DNA की copy बनती है, reproduction में, meiosis के दौरान, तो meiosis से पहले, और meiosis के दौरान जो है, वो crossing over हो जाती है, तो DNA में changes आ जाती है, chromosomes में changes जाती है, जिसके वज़े से parents और offspring में भी changes आती है, ठीक है, विरियेशन्स जो आती है, DNA की कॉपिंग के दरान, प्रोसेस के दरान, मियासिस प्रोसेस के दरान, जो है, जब ग्रासिंग उबर होती है, वो विरियेशन्स बहुत इंपॉर्टेंट होती है किसी भी habitat में एक particular population जो है, organisms की रहती है, हर एक population में जो है, reproduction जो है, वो लिंक करती है, stability of organism से जैसे, बैक्टिरिये जो है, वो किसी temperature water में रहते हैं, अगर जरासा भी temperature increase होता है, तो वो say die हो जाते हैं, global warming की बज़़ से कौन से survive करेंगे, only those bacteria which have the power to tolerate more temperature, तो यह उनी organism, उनी bacteria में कुछ ऐसे भी होंगे, जिनमें यह variation आई होगी, और यह variation इस time इनको help कर रही है, survive करने में, तो variations are very important with the changing environment to cope up with the environment और survival के लिए, better survival के लिए, अब अगर हम reproduction की बात करें, तो generally reproduction जो है हमारे पास, दो तरहा की होती है, एक होती है sexual reproduction और एक होती है asexual reproduction, sexual reproduction और asexual reproduction, sexual reproduction और asexual reproduction में यह difference है, कि asexual reproduction में only one single individual involved होता है, parent के रूप में, यानि यह uniparental होती है, और जो दूसरी reproduction है sexual, इसमें biparental होती है, two parents होते हैं, विदापोजेट सेक्सिस, asexual reproduction के बहुआ सारे methods हैं, जैसे fragmentation, fission, regeneration, budding, vegetative propagation, spore formation, etc. अब अगर हम fission के example लेते हैं, fission, asexual reproduction में, तो fission क्या है, fission unicellular organism में प्रोसेस होती है, यह बैक्टिरिया का आपको example दिखा रखा है, amoeba को, sorry, हम अब हमें सबसे पहले nucleus elongate होगा, nucleus के दो पार्ट होगे, तो साथ ही साथ होगे, साइटो प्लाजम के division स्टार्ट हो जाएगी, फिर इस तरह से nucleus भी दो में डिवाइड हो जाएगा, और साइटो प्लाजम भी और एक organism से दो organism बन जाएगे, इस तरह का जब division होती है, sorry, partition या हम कहलें, splitting हो जाती है, इस तरह से, तो हम इसको कहते हैं, यह fission प्रोसेस है, दो organism बने तो binary fission है, अगर multiple बने तो multiple fission है, multiple fission के example हमारे पास plasmodium का है, लीश मैनिया का भी है, जो binary fission में help करता है, प्लाजमोडियम जो है, यह malarial parasite है, प्लाजमोडियम इस malarial parasite, आपको पता है, यह malarial cause करता है, यह multiple fission में जाता है, बहुत सारे daughter cell एक time पे यह produce करता है, फिर east जो है, यह भी एक fungus है, यह small words देती है, और fermentation process जो है वो इससे होती है, fragmentation, fragmentation इसमें simple multicellular organism इस method से divide करते हैं, जैसे for example, हमारे पास है spirogyra, spirogyra, it is the kai बोलते हो जिसको आप, that is, जो कि water bodies पे आपको बहुत मिलती है, यह filamentous होती है, इसके filaments होते हैं, इसके filaments simply break कर जाते हैं इस तरह से, और जहां से break करते हैं, वहीं से नया spirogyra, जो है resonate हो जाता है, इसको हम fragmentation कहते हैं, इसके बाद हमारे पास आता है regeneration, और regeneration का example आपके पास है, प्लेनेरिया, यह बहुत important example है, जो आपको पूछा भी जाता है, exams में, regeneration का, body parts जो हैं, वो नए individuals बनाते हैं, regenerate हो जाते हैं, इसमें जो भी individual है, multicellar organ, जैसे hydra हो गया, प्लेनेरिया हो गया, यह सारे इसके examples हैं, they are capable of developing new individuals, if their body is cut into many pieces, जिससे यह प्लेनेरिया के example है, प्लेनेरिया के body तीन हिस्सों में cut हो रही है, तीन पार्ट में, अब यह तीनों पार्ट जो है, जो जो हिस्सा इनका cut है, वो दुवारा develop कर लेंगे, और इस तरह से तीन पार्ट से तीन organism तैयार हो जाएंगे, इसको हम कहते हैं, regeneration, फिर हमारे पास आता है, next budding, यह hydra इसका example है, बड़िंग का, hydra में regeneration भी होती है, budding भी होती है, budding जो है, reproduction by bird formation, जैसे यह hydra है, देखिए, outgrowth है, जो किसी भी individual की body पे grow हो जाएगी, और फिर, एक maturity तक growth होने के बाद, parent की body से detach हो जाएगी, और detach होके, जो है, वो, substratum पे एक नए organism तैयार कर देगी, hydra में special regenerative cells होते हैं, जो इन words को देते हैं, hydra में देखिए, यह बड़ ग्रो कर रही है, ग्रो करी, एक maturity की stage पे पहुँचने के बाद, यहाँ से detach हो जाएगी, और नया hydra जो है, वो produce करतेगी, फिर, अकला method हमारे पास आता है, spore formation का, और spore formation का जो method है, यह generally fungus में apply होता है, फंजाई जो है, वो spore produce करते हैं, जैसे rhizopus, bread mold, इसका बहुत अच्छा example है, हमारे पास, यह bread mold, इस तरह से इन में sporengia लगे होते हैं, sporengia के अंदर spores होते हैं, यह sporengia जब maturity के उपर dehyse होते हैं, तो बहुत सारे spore जो हैं, वो stratum मिलता है, conditions मिलती है, favorable conditions मिलती हैं, अपनी growth के लिए, वहाँ पर germinate हो जाते हैं, और नई fungus को बना देते हैं, इस तरह से यह spore formation method, फंगस में apply होता है, फिर हमारे पास आता है, last में, vegetative propagation, का question भी बहुत important है, पिपर में आता है, vegetative propagation में आपने बहुत सा, यह example, ब्रायो फिल्लम का जो अपने घरों में देख रखा है, यह है, ब्रायो फिल्लम का example, जो की leaf word grow कर रही है, और यह जब detach हो जाएगी, तो नया ब्रायो फिल्लम प्लांट जो है, वो तयार कर देगी, त इसको हम, vegetative propagation कहते हैं, कि vegetative part of the plant used in generating new plants, vegetative propagation जो है, यह new plant let, vegetative parts को use करके, जैसे root, stem, leaves बनाए जाते हैं, यह बहुत सारे method से हो जाता है, natural method से भी हो जाता है, जैसे यह natural method से हो जाएगा, leaves से, stem से, artificially हम करते हैं, जैसे cutting लेते हैं, layering करते हैं, ग्राफ्टिंग करते हैं, ग्र करते हैं, tissue culture करते हैं, इस सारे method हैं, अब यह जो plants है, यह roots से grow कर लेंगे, हम disease plant जो होगे, अगर हम advantages देखें, कि vegetative propagation की, क्या क्या advantages है, तो वो आपको कुछ ही इस तरह से मिलेंगी, यह बहुत important question है, पहला है, कि जो plant part certain process में, रिप्रोडक्शन में काम आते हैं, तो vegetative parts को हम use करते हैं, healthy vegetative parts को, इस से हम agriculture purpose के लिए artificially practiced कर सकते हैं, diseased plant से हम healthy plant produce कर सकते हैं, rare हैं जो plant जो की threatened stage में हैं, उनको हम grow करवा सकते हैं, उनको बचाने के लिए, genetically similar plants हम उनके parents की तरह बिल्कुल produce कर सकते हैं, इस method से, जिन में कोई variation नहीं होगी, और quality जो है उस plant की maintain रह जाएगी, तो इस तरह से ये vegetative propagation का है, asexual reproduction over हो गया, thank you, have a nice day.